प्रेज द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ एक बार फिर से कि परमेश्वर ने हमें जीवन दिया, सही सलामत रखा और आज की सुबह दिखाई। आप सबका स्वागत करता हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Brother Raj Massey. एक और महत्वपूर्ण संदेश बाइबल से मैं आपके सम्मुख लेकर आया हूँ और मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि छोटा सा वीडियो है, पूरा देखिए और इसे share bhii kijiye ताकि इस महत्वपूर्ण बात को जो बाइबल में लिखी है सब लोग जान सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जान सके। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Brother Raj Massey. मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि मेरे इस चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आप तक पहुंच सके। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, share कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा प्रयास कैसा लग रहा है। मेरा एक चैनल और है जिसका नाम है Masihi Samaaj, वो न्यूज़ चैनल है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि उसे भी आप ज़रूर Subscribe करें। उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप उसे क्लिक करके उसे भी ज़रूर, अ, Subscribe करें और अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को भी बताएं उस चैनल के बारे में, ताकि, अ, वहाँ पर जो वो चैनल है, वो जो चैनल है उसको हम न्यूज़ के लिए यूज़ कर सकें। धन्यवाद। मैं समझता हूँ कि आप मेरी बात को समझ गए होंगे, तो ज़रूर Subscribe कीजिए, मेरी मदद कीजिए, मेरी सहायता कीजिए परमेश्वर के राज्य को स्थापित करने के लिए और परमेश्वर के लोगों को अवगत कराने के लिए। Praise the Lord. तो आइए आज के वचन को शुरू करने से पहले एक छोटी सी प्रार्थना हम करेंगे। जीवित और महान दयालु पिता परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ, तेरी बड़ाई करता हूँ प्रभु, क्योंकि तू इस योग्य। धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह के लिए जो तूने दिखाई है। मैं विनती करता हूँ प्रभु जी, आज के वचन को share करने में मेरी मदद सहायता करना प्रभु जी। मैं विनती करता हूँ जितने भी लोग इस समय प्रभु जी इस वचन को सुन रहे हैं, देख रहे हैं प्रभु जी, उन सब पर मैं प्रभु तेरी आशीष को रिलीज करता हूँ प्रभु जी। हर एक को आशीषित कर, सबकी दुख, बीमारी, चिंता, परेशानियों को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। प्रभु यीशु के नाम से मांगता हूँ, आमीन। Praise the Lord. आप सबको जय मसीह की एक बार फिर से। और आज का जो वचन है, आज का शीर्षक है वो ये है, क्या परमेश्वर हमारी सोच को भी सुन लेता है? क्या परमेश्वर हमारी सोच को भी सुन लेता है? ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। बाइबल इस विषय में क्या कहती है, आज हम इस बारे में जानेंगे। और अगर सुन लेता है तो ये हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण बात है, हमें सावधान हो जाना है अपनी सोच के प्रति भी। तो आइए आज के इस वचन को देखेंगे। सबसे पहले मैं लूका की पत्री में से निकालना चाहता हूँ, एक वचन है लूका उसका सात अध्याय और छत्तीस आयत से चालीस आयत तक मैं पढ़ूंगा। यहाँ सुनिए क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, फिर किसी फरीसी ने उससे विनती की कि मेरे साथ भोजन कर। सो वह उस फरीसी के घर में जाकर भोजन करने बैठा। और देखो, उस नगर की एक पापिनी स्त्री यह जानकर कि वह फरीसी के घर में भोजन करने बैठा है, संगमरमर के पात्र में इत्र लाई और उसके पाँव के पास पीछे खड़ी होकर रोती हुई उसके पाँव को आंसुओं से भिगाने और अपने सिर के बालों से पोंछने लगी और उसके पाँव बार बार चूम कर इस पर इत्र मला। एक फरीसी ने प्रभु यीशु मसीह को अपने घर में इनवाइट किया भोजन के लिए, तो वहाँ पर एक पापिन स्त्री भी आ गई जो इत्र लेकर आई और यीशु मसीह के पैरों पर वो मल रही है। और आगे लिखा है उनतालीस आयत में, थर्टी नाइन में, देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, यह देखकर वह फरीसी जिसने उसे बुलाया था अपने मन में सोचने लगा। देखिए ये मन होता है और ये हृदय होता है, है ना, ये मन है, ये हृदय है। तो ये मन में सोच रहा है, सिर्फ सोच रहा है, अभी बोला कुछ नहीं है। लिखा है यहाँ पर, यह देखकर वह फरीसी मन में जिसने उसे बुलाया था अपने मन में सोचने लगा कि यदि यह भविष्यवक्ता होता तो जान जाता कि यह जो उसे छू रही है वह कौन और कैसी स्त्री है। वो ये बताना चाह रहा था कि एक पापिन स्त्री यीशु मसीह को छू रही है और वो कुछ बोल ही नहीं रहे। तो वो मन में सोचने लगा अगर ये भविष्यवक्ता होता, ऐसे सोच के कहता है कि अगर ये भविष्यवक्ता होता तो ये जान जाता, क्योंकि भविष्यवक्ता तो सब कुछ जान जाते हैं। अब सुनिए आगे क्या लिखा है, चालीस आयत में यहाँ लिखा है, यह सुन यीशु ने उसके उत्तर में कहा कि हे शमौन, मुझे तुझसे कुछ कहना है। वह बोला, हे गुरु। वो सोच रहा था, लेकिन प्रभु यीशु मसीह ने सुन ली। बहुत बार हमारे साथ भी ऐसा होता है जब हम कहते हैं कि यार मैं सोच ही रहा था और ये काम मेरे जीवन में हो गया। अच्छे काम, बुरे काम कभी भी पूरे नहीं होते। हमारी सोच अच्छी हो या बुरी हो, प्रभु उसको सुन लेता है, प्रभु उसको सुन लेता है। शैतान को क्यों सजा दी गई? क्योंकि उसने परमेश्वर के सामने खड़े होकर कुछ नहीं बोला। वो अभी अपने मन में बहुत सारी युक्तियां बना रहा था, वो अपने विचारों में था, सोच रहा था कि मैं भी ऐसा कर सकता हूँ। आइए देखते हैं कहाँ लिखा है, यशायाह नबी की पुस्तक और उसका चौदह अध्याय बारह आयत से मैं पढ़ूंगा। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है। यहाँ लिखा है, हे भोर के चमकने वाले तारे, ये शैतान के विषय में लिखा है कि हे भोर के चमकने वाले तारे, तू क्यों कर आकाश से गिर पड़ा है? तू तो जाति जाति को हरा देता था, तू अब कैसे काट कर भूमि पर गिराया गया है? तू मन में कहता तो था। अब देखिए यहाँ लिखा है वो तू मन में कहता तो था, वो सोचता था, मन में सोचता रहता था वो। यहाँ लिखा है तू मन में कहता तो था कि मैं स्वर्ग पर चढ़ूंगा, मैं अपने सिंहासन को ईश्वर के तारागण से अधिक ऊंचा करूंगा और उत्तर दिशा की छोर पर सभा के पर्वत पर विराजूंगा। मैं मेघों से भी ऊंचे ऊंचे स्थानों के ऊपर चढ़ूंगा, मैं परम प्रधान के तुल्य हो जाऊंगा। ये सोचा है शैतान ने, मन में सोच रहा है वो। लेकिन क्या हुआ, परमेश्वर ने उसकी सोच को सुन लिया और उसके पंखों को तोड़कर उसे पृथ्वी पर फेंक दिया।
ये यहेजकेल नबी की पुस्तक उसके 28 अध्याय के 14 आयत से आगे हम पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आगे लिखा है 14 आयत में, यशायाह 12 की 14 आयत में, मैं मेघों से भी ऊंचे ऊंचे स्थानों पर चढ़ूंगा और परम प्रधान के तुल्य हो जाऊंगा, परंतु तू अधोलोक में उस गड्ढे की तह तक उतारा जाएगा। लिखा है कि तू अधोलोक में उस गड्ढे की तह तक उतारा जाएगा। क्या सोच रहे हैं हम, क्या बोल रहे हैं, क्या हमारे मन में चल रहा है, परमेश्वर सब कुछ जानता है। कैसे जानता है? आइए देखेंगे नीति वचन 15 अध्याय, नीति वचन 15 अध्याय और उसका 11 पद। यहाँ लिखा है, जबकि अधोलोक और विनाश लोक यहोवा के सामने खुले रहते हैं। जबकि अधोलोक और विनाश लोक यहोवा के सामने खुले रहते हैं, तो निश्चय मनुष्य का मन भी। अधोलोक, विनाश लोक, कोई सा भी लोक हो, वो परमेश्वर के सामने खुला है। इसी तरह से मनुष्य का ये मन भी परमेश्वर के सामने खुला है। हम क्या सोच रहे हैं, हमारे मन में क्या चल रहा है, परमेश्वर सब जानता है। वो अच्छी बातें हों या बुरी बातें हों, जो भी हम सोच रहे हैं परमेश्वर उन सबको सुन रहा है। आइए अंत में एक वचन और मैं बताना चाहता हूं, जो एक बहुत बड़ा उदाहरण है इस बात का कि प्रभु हमारी सोच को कैसे सुन लेता है। मत्ती 9 अध्याय और उसका 3 और 4 आयत, यहाँ लिखा है, और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा, ठीक है, यहाँ सोच रहे हैं ये, और देखो कई शास्त्रियों ने सोचा कि यह तो परमेश्वर की निंदा करता है। यीशु ने उनके मन की बातें मालूम करके कहा कि तुम लोग अपने अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हैं। ये बहुत ही खतरनाक बात है मेरे लिए, आपके लिए, उन सब के लिए जो अपने मन को सोच, मन के विषय में सोचते हैं कि जो कुछ भी हम सोच रहे हैं किसी को पता नहीं चल रहा। मेरे मन में क्या चल रहा है या तो मैं जानता हूं या परमेश्वर जानता है। आपके मन में क्या चल रहा है आप जानते हैं या परमेश्वर जानता है। इसलिए बहुत ही सतर्क होने की ज़रूरत है। हम गलत बातें कभी भी अपने मन में ना सोचें, हम गंदी बातें अपने मन में कभी भी ना सोचें, क्योंकि जो भी सोच रहे हैं उसे प्रभु सुन रहा है, सुन रहा है। और वो यहाँ पर कहता है कि यीशु ने उनके मन की बातें मालूम करके कहा कि तुम लोग अपने अपने मन में बुरा विचार क्यों कर रहे हो। ये बुरे विचार भी प्रभु हमारे सुन लेता है। इसीलिए नीति वचन 4 अध्याय और उसके 23 पद में सुलेमान ने लिखा है कि सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत यही है। हमें इसकी रक्षा करनी है। हमें अपने मन में से इन सारी व्यर्थ की बातों को निकाल देना है। किसी की बुराई, किसी के साथ छल, किसी के साथ धोखा, किसी के साथ व्यभिचार, गंदी बातें, गंदे फिल्में, ये सब दिमाग से निकालना पड़ेगा, क्योंकि ये सब कुछ जो दिमाग में चल रहा है जो सोच रहे हैं हम, वो परमेश्वर सुन रहा है। हालेलुया। तो बहुत ही सतर्क होने की ज़रूरत है दोस्तों। ध्यान रखिए इस बात पर कि जो भी हम सोचते हैं प्रभु उसको सुन लेता है। परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कोई नई बात सीखी है तो कमेंट सेक्शन में आकर ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को share kijiye, लाइक kijiye, आगे बढ़ाइए ताकि बहुत से लोग इस गूढ़ भेद की बात को जान सकें और सतर्क हो जाएं कि अगर हमने कुछ गलत सोचा है तो भी, अच्छा सोचा है तो भी प्रभु सुन रहा है। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। Praise the Lord.